Hello friends, welcome to Nimra Sangam kitchen. आज हम बनाएंगे पूरियां, जो जिसको हम सब्जी पूड़ी में खा खाते हैं, किसी मेहमान के आने पे बनाते हैं, नाश्ते में बनाते हैं। ये बहुत ही tasty Hoti है। आज हम बिल्कुल फूली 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 बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट पूड़ियां बनाएंगे। अगर आपको मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं tasy पूड़ियां कैसे बनती हैं। हाफ बाउल हमने आटा लिया है। अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे, थोड़ी सी अजवाइन, इससे पूड़ियों में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, बहुत ही tasy पूड़ी बनती है हमारी। One tablespoon refined oil. अब ये सभी को हम मिक्स करेंगे। ये सभी को हमने मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे गूंदेंगे। इसका आटा रोटी और पराठे से थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए। ये हमने इसका डो तैयार कर लिया है। अब हम हाथ में थोड़ा सा पानी लगाकर इसको खूब अच्छे से गूंद कर स्मूथ बना लेंगे। जितना स्मूथ हमारा आटा होगा हमारी पूड़ियाँ उतनी फूलेंगी। खूब अच्छी तरह से हम आटे को गूंद कर स्मूथ कर लेंगे। आटे को हमने पांच मिनट तक इस गूंधा है। ये बहुत ही अब स्मूथ बन चुका है और देखिए ये हार्ड भी है, बहुत ज्यादा हार्ड भी नहीं है, बस रोटी और पराठे से के आटे से थोड़ा हार्ड है। अब इसकी हम लोई बना लेंगे। लोई बनाने के लिए हम आटे लेकर इसको थोड़ा सा लंबा कर लेंगे इस तरह से। अब इसकी हम छोटी छोटी लोइयां काट लेंगे। देखिए इतनी बड़ी साइज की। इस तरह हम सभी लोइयों को बना लेंगे। अब ये लोई को हम इस तरह से ऐसे गोला करके इसको हम अब हम पूड़ी को बेल लेंगे। पूड़ी थोड़ी छोटी भी बनती है, थोड़ी बड़ी, आपको जैसे पसंद है आप उस तरह बनाएं। मेन ये होता है कि पूड़ी फूलना चाहिए और बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए।
तो इस तरह हम सभी पूड़ियों को बेल लेंगे। हमने सभी पूड़ियों को बेल लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। ऑयल को हमने बहुत ज्यादा नहीं गर्म किया है, नहीं तो ये पूड़ियाँ डालते ही मेरी जल जाएंगी। बस गर्म किया है। अब हम इसमें अपनी ये पूरी डाल देंगे। थोड़ा सा इस तरह से कर देंगे जिससे ये फूल जाए। ये देखिए फूल गई। अब इस तरफ से हम फ्राई कर देंगे। फ्लेम को हमने मीडियम हाई रखा है। एक तरफ से हो चुकी है। अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे और दूसरी तरफ से ये फ्राई करेंगे। ये दूसरी तरफ से फ्राई हो चुकी है। अब इसे हम निकाल लेंगे। देख रहे हैं कितनी फूली फूली पूड़ियां बनी है। इसी तरह हमें सभी पूड़ियों को फ्राई करना है। इसे हम थो, हमें थोड़ा सा इस तरह से रोक देना है ताकि सभी ऑयल इसमें चला जाए, एक्स्ट्रा ऑयल। ये सभी पूरियों को हमने फ्राई कर लिया है। पूरियां बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत ही फूली फूली और अंदर से सॉफ्ट। तो एक बार आप इसे जरूर ट्राई करें, ऐसे ही बनाएं और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एंजॉय करें। तो मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। Thank you.